Hello friends, welcome to my YouTube channel Premjeet study point. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में Phrasal Verb के बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने सही सुना, आज के इस वीडियो में Phrasal Verb के बारे में बात करने वाले हैं। Phrasal Verb और उसके हिंदी भी मैं साथ ही साथ बताऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले ये जान लेते हैं कि Phrasal Verb होता क्या है। ठीक है, सबसे पहले यह जान लेते हैं कि Phrasal Verb होता है क्या है। तो फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि कुछ वर्ब ऐसे होते हैं जिनके बाद प्रीपोजिशन आता है। तो फ्रेंड्स, जब भी वर्ब के बाद कोई प्रीपोजिशन आता हो तो वह वर्ब Phrasal Verb कहलाएगा। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, जब भी वर्ब के बाद कोई प्रीपोजिशन आएगा तो उस वर्ब को हम Phrasal Verb कहते हैं। ठीक है, तो चलिए अब ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं Phrasal Verb. तो फ्रेंड्स, सबसे पहला Phrasal Verb है एक्ट ऑन, जिसको हिंदी में कहते हैं असर करना। एक्ट ऑन मीन्स असर करना। अब देखते हैं सेकेंड वर्ड। तो फ्रेंड्स, सेकेंड वर्ड है आस्क फॉर, जिसे हिंदी में कहते हैं मांगना। आस्क फॉर, जिसे हिंदी में कहते हैं मांगना। चलिए फ्रेंड्स, तो अब अगले वर्ड देखते हैं। अगला वर्ड यानी थर्ड नंबर वर्ड है अटेंड टू, जिसे हिंदी में कहते हैं ध्यान देना। अटेंड टू, जिसे हिंदी में कहते हैं ध्यान देना। चलिए तो अब अगले वर्ड की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं अगला वर्ड क्या है। तो फ्रेंड्स, अगला वर्ड है अकाउंट फॉर, जिसको हिंदी में कहते हैं उत्तरदायी होना। अकाउंट फॉर, जिसको हिंदी में क्या कहते हैं, उत्तरदायी होना। ठीक है, चलिए तो अब अगले वर्ड की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं अगला वर्ड क्या है। तो फ्रेंड्स, अगला वर्ड है आंसर बैक। आंसर बैक, जिसको हिंदी में कहते हैं मुंह लगे जवाब देना। आंसर बैक, जिसे हिंदी में कहते हैं मुंह लगे जवाब देना। चलिए अगले वर्ड देखते हैं। तो फ्रेंड्स, अगले वर्ड है यानी सिक्स नंबर वर्ड है अटेंड ऑन, जिसे हिंदी में कहते हैं देखभाल करना। अटेंड ऑन, जिसे हिंदी में क्या कहते हैं, देखभाल करना। चलिए तो अब अगला वर्ड देखते हैं। तो फ्रेंड्स, अगला वर्ड है ब्रिंग अप, जिसे हिंदी में कहते हैं लालन पालन करना। ब्रिंग अप, जिसे हिंदी में क्या कहते हैं, लालन पालन करना। चलिए तो अब अगले वर्ड देखते हैं। तो फ्रेंड्स, अगला वर्ड है बैक अप, जिसको हिंदी में कहते हैं का समर्थन करना। का समर्थन करना, बैक अप मतलब का समर्थन करना। चलिए फ्रेंड्स, तो अब आगे देखते हैं। तो फ्रेंड्स, अगला वर्ड है ब्रेक ओपन। ब्रेक ओपन, जिसको हिंदी में कहते हैं तोड़ कर खोलना।
ब्रेक ओपन जिसे हिंदी में कहते हैं तोड़कर खोलना। फिर नेक्स्ट वर्ड है बैक आउट। बैक आउट जिसे हिंदी में कहते हैं मुकर जाना। बैक आउट हिंदी में क्या कहेंगे? मुकर जाना। चलिए अब अगले वर्ड देखते हैं। तो फ्रेंड्स अगला वर्ड है बैंक ऑन। बैंक ऑन जिसे हिंदी में कहते हैं भरोसा या निर्भर करना। भरोसा या निर्भर करना इंग्लिश में क्या कहेंगे? बैक ऑन। तो क्या कहेंगे हिंदी में? भरोसा या निर्भर करना। चलिए तो अब अगला वर्ड देखते हैं। तो फ्रेंड्स अगला वर्ड है ब्रेक आउट। ब्रेक आउट जिसे हिंदी में कहते हैं दंगा, लड़ाई, बहस या बीमारी। तो ये ब्रेक आउट जिसको हिंदी में कहते हैं दंगा, लड़ाई, बहस या बीमारी। तो चलिए फ्रेंड्स अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला वर्ड क्या है। तो फ्रेंड्स अगला वर्ड है वेयर आउट। वेयर आउट इसको हिंदी में कहते हैं साबित करना। वेयर आउट मीन्स क्या होगा? साबित करना। चलिए तो अब अगले वर्ड देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स अगला वर्ड है ब्रेक इनटू। ब्रेक इनटू जिसको हिंदी में कहेंगे जबरदस्ती भीतर घुस जाना। ब्रेक इनटू मतलब जबरदस्ती भीतर घुस जाना। चलिए अब लास्ट वर्ड देखते हैं। तो फ्रेंड्स लास्ट वर्ड है बेटर ऑफ। लास्ट वर्ड है बेटर ऑफ जिसे हिंदी में कहते हैं अच्छी स्थिति में। बेटर ऑफ जिसको हिंदी में क्या कहेंगे? अच्छी स्थिति में। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। लास्ट में एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर मेरी वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी तो मेरे वीडियो को फ्रेंड्स एक लाइक जरूर करें, साथ ही साथ अपने दोस्तों को शेयर करें। और हाँ फ्रेंड्स अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए तो फ्रेंड्स मिलते हैं अब अगले वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही।